नवशकार साथियों मैं हूँ अविनाश शर्मा एक बार फिट से आपका स्वागत है आपके अपने यूटिब चैनल पोजिटिब बिल्डर में तो आज मैं आपको बताऊंगा फ्रोग के बारे में फ्रोग क्या होता है देखिए जब आप ब्रिक मेशनरी करते हैं तो इंटो के उपर जहां कमपनी अपना नाम लिखती है या फिर जो मैनुफेक्चरर है वो अपना नाम लिखता है अपनी इंटो के उपर जैसे कि यहां पर जी बी सी लिखा हुआ है तो यह जो आपका स्पेस यहां पर ऐसे बनाया गया होत इसे हम जो है वो कहते हैं फ्रोग और फ्रोग जो है वो आपको किस तरफ से रखना है उसके डिरेक्शन क्या होनी चाहिए किस तरह से जो है वो यह काम करता है क्यों प्रोवाइड किया जाता है साथ यह जो फ्रोग है इसको प्रोवाइड करने का जो में मोटिफ है वो यह होत कि आपकी brick machinery में जो नीचे की जो brick की layer है जो course है और उपर का course है उसके बीच में जो है वो एक मजबूत bond बन सके इसलिए जो है वो motor इसमें अच्छे से fill हो जाए और अच्छा joint बनाए तो उसके लिए frog जो है वो यहाँ पर provide किया जाता है और यह जो frog है वो हमेशा आपको उप कि तरफ कुछ लोग क्या करते हैं कुछ मैसें बड़ी गलती करते हैं कि वो frog की direction को जो है वो downward रखते हैं तो हमेशा यह जो है वो upward होना चाहिए इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है ताकि आपकी दिवारे जो है आपका घर जो है वो मजबूत हुआ सुरक्षित बन स आपको सामय पर मिलती रहे आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाए आपको दिन शुबो धन्यवाद